हेलो स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब लोग आई होप यौल और वैल और फाइन एन आसा करता हूँ आप सभी स्टुडेंट्स अच्छे भी बहुत होंगे तो स्टुडेंट्स मैं हूँ तन्वीर सर अधरिस्टमिशन हाई स्कूल से वेलकम तू माई चैनल स्टुडी वी तन्वीर सर तो स्टुडेंट्स आज हम इस वीडियो के अंदर क्लास नाइन सब्जेक सोशल साइन्स का चैप्टर जो था उसका पार्ट तू यहाँ पर स्टुडेंट्स सुरू करते हैं तो हमारा अगला टॉपिक था यहां पर चटान एक या उससे अधिक खरीजों से बने संगठी ठोस पदार्थ को हम चटान कहते हैं चटान ने कठोर और मुर्दू भी हो सकती हैं और कह सकते हैं यहां पर चिद्रालू और चिद्रालू तो था वजन में भारी एवं हलकी भी हो सकती हैं विवीत प्रक्रिया के कारण पिन्य पिन्य प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है निर्माण प्रक्रिया के अधार पर चट्टानों को जो है वो तीन भागों में बाटा गया है जिसमें देख सकते हैं यहां पर पहला होता है U जो बहुते होताइब यहां पर दीया है इसके बाद दुसरे आपे परतदार जीने पर्दार्ट से निर्मेद जिसके रोते हैं तीन प्रकार रीती की चटान, मिट्टी की चटान, अद्फवत कह सकते हैं यहां पे कंग, लॉम रीट की चटान, यह से हम गोला साम भी कहते हैं, उसके बाद नमबर टू है, राशानिक पदार्थ से निल्मी चटान, तीसरा दिया है, परतदार में जेविक पदार्थ, यानि जुना, दू प्रदेशकर दिया हुआ धिखते हैं अब स्टुट्ट के जितने प्रकारविटी है ना के विस्तुत जानकारी यहाँ पर ग्रहन करेंगे तो आगने चठान इन चठानों के निर्माण में भूगर्भ में रही प्रचंद गर्मी जो ती उसके जिम्मेदार होती हैं त। तो आप क्या मिलेगा अगनी मिलेगा आपको ठीक है और भूगर्व में गर्मी की इस प्रचंड प्रमार के कारण भूगर्व में साथ क्या होता धहकता रहता है यानि जीमीन की जो गर्मी होते हैं उसके कारण जिससे वहां इस्थित सभी पदात के अर्ध दर्वों में अगने अत्पादों अगनी कुर चट्टान कहा जाता है भारत में रजस्थान मर्दे प्रदेश दक्षणी प्रायदीप में कई स्थलों पर ऐसी चट्टानों का निर्माड हुआ है अगनी चट्टानों सबसे अधीक कठोर होती है जो ग्रेनाइट अंत्र इस्त्रव प्रक प्रार की चट्टान चट्टान है यहां पर दिया गया है नंबर टू परतदार चट्टान परतदार चट्टान पानी एवं अन्ने बालों के शरीत प्रभावशे अगनी चट्टाने तूटने लगती है चट्टानों के तूटने पर जब जल के द्वारा जल द्वारा नीच परत पर उसमें उपर की बनी परतों के वजन दबाव के कारण कह सकते हैं दबाव पढ़ता है और आने वाले यूग में उसमें परदार चटानों चटाने तयार होती है इसलिए ऐसे चटानों को परदार अथवातों जल्कृत चटाने कहा जाता है शेल खड़ी यानि जिप्शन, चूने, पत्था यानि और कोईला परदर चटानों के सिरेश्ट उधारन हैं बिहार और जारखंड वगेरा राज्यों में से कोईला और जिप्शन मिलता है क्योंकि इनी चटानों से वो प्राप्ट होता है था चटानों को प्रकार में रुपांतरीत कुछ विशिष्ट परिस्थितियों में चटानों का सवरूप संरचना एवंगुर्धन रुपांतरीत हो जाते हैं वास्ताओं में उच्छ तापमान और चटानों के इस्थरों का अधिक दबाव यहीं प्रेशर इन दो मुख्य परिबलों के शैयुक्त पर्भाव यहीं दोनों परिबलों के इफेक के कारण अगरे और प्रदल चटाने एकदम सो रूप एक नया सरूप धारन कर लेती हैं इन दोनों चटानों से जो नया सरूप धारन करते हैं उसे रुपांतरी चट्टान जो है वो कहा जाता है। परदर चट्टानों में से ही प्राप्त होते हैं उसके बाद स्लीट संग मरमर हीरा आदी रुपांत्री चट्टानों में से ही हमें प्राप्त होते हैं खनीजों का वर्गी करन हमारे देनिक व्यावार में लगबग 200 खनीजों का उप्योग प्रतिक शिया परोग चुरूप से होता है करी ऐगए로 का शर्व रमाने वर्गी करन संभप हो नहीं है उनका सामाने वर्गी करन निम्नशार यहां पर कियाा गया है पहला यहां पे खीमती धातुमे चतान जिसमें सोना ended उवह प्लेटीनम का समवश होता है यह तीनों सीचा एल्यूमिनियम कलाई निकल वगिर चौथा मिश्र धातु यानि जो मिश्र करके बनाए गई हो जिसमें क्रॉमियम मैंगरिन स्टंग स्टंग वैनेडियम आधिका समावेश होता है नंबर टू भाग में वाजित किया गया यहां पे आधातु में खनीज है जिसे आधात कोईला खनीज तेल प्रकुति गेश यूरियनियम त्यूरियूम इंसे जो यहां पर उत्पन्न किया जाता है इसलिए से संचालन सकती है तो खनीज का गया है अब इस प्रिंट से यहां पर आप चार्ट देख रहें इस चार्ट के अंदर कौन-कौन से खनीज कहां कहां पाय जाता है दूसरा मैगनीज करना अटक अडिसा मर्द्य प्रदेश महाराष्ट गोवा के अंदर पाय जाता है तो स्टुरेंट्स यहां पर आपने देखा महाराष्ट और कह सकते हैं उडिसा और यह दो जो राज्य जो है वह कौमन चीजें दोनों की मही और गोवा यानि तीन ठीक है कह सकते हैं महाराष्ट गोवा उडिसा यह तीन जो है वह ओनों मिलता है थी Canal अप सभी स्टुरेंट्स को कॉछमन चीज है वह वह सब याद रखनी है जैसे यहां पर महाराष्ट हो गया गोवा और जिसा यह दोनों उसके बाद चौथा बॉक्साइट जो है वो उडिसा अंदर प्रदेश 36 गर्ड महाराष्ट गुजरात यानि स्टुरेंस कह सकते हैं महाराष्ट के अंदर लोहा मेगनीज तांबा सब चीजी पाए जाता है ठीक है और उडिसा के अंदर भी पाए जाता है ठीक है लेकर उडि जो पाए जाता है फो परदेश चुन में चेटर एक देड़र में नतर और उसका विवरण विधरतिव आप जानते हैं मिट्टी कुर्शी के लिए महात्वपूर्ण संसाधान है कुर्शी काय के उपरांत या मिट्टी अत्यंदी महात्वपूर्ण है जमीन पुर्थवी की सतर परिस्तित जेविक एवं आज जेविक पधार्तों से निर्मीत एक पतला इस्तर है जिस तरह किसी सेब एवं उसके पतले चिलके के साथ संबंद होता है ठीक उसी तरह पृत्वी की सतर के साथ मिट्टी का भी संबंद होता है पृत्वी की पपड़ी के उपरी पतले इस तरह को मिट्टी का जाता है मिट्टी का निर्मान किस तरह होता है वो हम यहां पर दिखेंगे मिट्टी चट्टानों के विखंडन से जन्मी है एवं चट्टानों के सत्वाले भागों का था बर्शाथ हीम हवा वनस्पति और जीवनस्पति आई परिवलो से विखंडन होने से चटानों का चून बनता है और भूमी आवरण बनता है हम इस भूमी आवरण में चटानों के छोटे वड़े टुकडे कंकर रज आदी होते हैं जिस पेवल खनीश होते हैं उसके परषा उसमें जेवइक दर्व हवा और पानी मिलते हैं अंत में उसमें मिट्टी बनती है जिसे मिट्टी का निर्मार की यह परक्रिया धिर्ग कालीन है उसके वाले हैं तो यहां पर भारत की मिट्टी को निम लिए कि 6 बागों बाटा गया जिसमें पहला काप की मिट्टी काली मिट्टी लाल मिट्टी लेटराइड मिट्टी परव जाती है वह यहां पर हमँद Lewis और नक्सा देख पा रहा हैं तो इस्टोडे Mississippi कॉंवराभ सब्सक्राइब होई हुए तो यह कह सकते पर के सब्सक्राइन ने मिलती है बाए पंजाब उसके PO फट्रबाद उत्राखांड उत्तरगांड उत्तरःखने में नहीं कर दीड़ें में इसमें पाई जाएगी तहुए ऐसे चाहएके पश्चि मंगाल अर रजस्थान के अंतर गुजरात वीं काली जमीन जो है वो देखने को मिलती है लाल जमीन तो स्टुनेंट यहाँ पर देख रहे हैं आप अरॉरांचल परदेश हो गया सिक्की हो गया मेगाले हो गया ठीक है यह सब जगह में और कुछ पार्ट जो है वो औरिसा के अंदर भी यहाँ पाया हुआ है ठीक है तो यह कह सकते हैं उ आप तो से बाद कुछ यहां पर महरास्टा में कुछ कनाटक के अंदर भी आया हुआ है थीक आयो है जब है निक सकते हैं तो स्टुरेंट्स यहां पर पर आगे परवती जो है वह बिश्चमीर और उत्राखन के अंदर परवती जमीन पाहुआ है दूसरा अरवडांचर करने वाले हैं तो किसी दो यजह थी परकार बतायां सब्सक्राइब करते हैं मैदान से निर्मित या मिटी मुकितन नदियों के पास के शेत्रों में पाई जाती है यह अनुपात में रेतिली होती है पुराने काप के मिटी उन शेत्रों में पाई जाती है जहां नदियों के बाढ़ का जल जो होता है वो उचाई के कारण नहीं पहुच पाता है इस प्रक यह मिटी अत्ययंत हुप जाओ होती है जो पंजाब उत्तर प्रदेश बिहार पश्ची मंगाल के राज्यों में इसी प्रकार की मिट्टी देखने को मिलती है जो हमने मैप में देखा नमबर टू काली मिट्टी दिया गया यह मिट्टी मुख्य रूप से महराष्ट पश्चि है लंबे शमय तक नमी धारण करने की चमत्य रखती है किया मिटी रुपांध्री चटानों का तयार के दौरा तयार हुई है और कपास की फसल के लिए अत्यांती अनुकूल है इसलिए हमारे गुजरात में कपास ज्यूपन होता है कि कपास की काली मिट्टी के नाम से भी जाने जाती है यह मिट्टी रेगर नाम से भी पहचाने जाती है नेक्स्ट हमें दिया हुआ तिसरा पॉइंट यहां पे लाल मिट्टी अगने और रुपांदरी चटानों वारे छेतर में लाल मिट्टी आई हुई है लो तत्व एवं अन्य खनीज तत नेक्स्ट हमें स्टुटिन दिया इस चौथा पार लेटराइट मिट्टि अधिक वर्षा के कारण तिवर कटाओ के प्रिणाम स्हरूब लेटराइट मिट्टि जो है वह बनती है अत्य तेंटे वर्षा के कारण जमीन के उपरी स्थर में से पोशन तत्व जो होते हैं वह मिट्टी जो होती है वो लाल रंग की होती है ऐसी मिट्टी देखन के पठारी मतलब पहाड़ी परदेश में करनाटक केरल और उडिसा पुर्वतर के कई भागों में पाई जाती है नंबर फाइब परवती मिट्टी जन्गलों के कारण जेविक दरुगों का प्रमान अधिक बड़ा है जबकि अलग अलग स्थलों पर भी निताबी देखने को मिलती है श्रीवालीक परवत्ष्रीनी पर यह मिट्टी कम उर्वरक एममा परिपक्व लगती है यह मिट्टी रेतिली और शिद्रालों और जेविक द्रवों की कमी वाली होती है ऐसी मिट्टी देश के प नमबर सिक्स और आखरी मिट्टी दिया है मरू स्थली मिट्टी यह मिट्टी सुस्क और अर्द सुस्क छेतरों में होती है यह मुखिता गुजरात अजस्थान पंजाब हरियाना के विस्त्रों सुस्क छेतरों में ही यह मिट्टी पाई जाती है इसके चार क्रोणों की कारण देश की मिट्टी में कई तरह की विविता पाई जाती है आई हॉप आप सभी स्टुडेंट्स को यह पार्ट जो है वह अच्छे समझ में आ गया होगा ओके स्टुडेंट्स मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक बीजिये तर्मीर सर को इजाजत तब तक के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंसे नहीं किया तो जरूर करें ठीक है स्टुडेंट्स ओके बाई